यहां पे हम लोग को चर्का चलाना से खा रहे थे हैं पे गांधी जोयन्ती टू अल हलो गाइस विलकुम टू मैं चानल में हुआ यह आपको मेरे चानल पर बहुत दस्वागत है आज ए गांधी जोयन्ती तो मैंने सुच रहा कि क्यों ना गांधी आश्रम घूमने चले तो मै मैं और भाई तो रेडी हो गए अभी और अभी कुछ दिर में हम लोग निकलने माले हैं तो अब मैं आप लोग को भी लेक के चलती हूं आप पर दिखाती हूं आप क्या क्या चीज़े हैं ठीक है मैं फर्स्ट टाइम जा रही हूं तो साथ में देखते हैं चलो फिर लेट् अभी हम लोग गांधी आश्रम आच चुके हैं आज गांधी जायनती है इसलिए हम पर बहुत जादा भी रश है और बहुत सारे लोग है बहुत सारे स्टूरेंट्स भी निकले हैं यहां से हलो तो अभी हम लोग मुजियम में एंटर हो रहे हैं कि अभी अगहा से गांट में अभी हुज点िक कि एड़ Canal Hektis अभी हम दोचे किने हैं ख़ुई गांट हैं सकती हैं में ख सकती हैं सकता कि रह रहां ब arist हैं कर दो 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 क्तल सकता साथ बड़र आंप कर दो कर दो करेंगे हैं कर दो कर दो hoंतो तो हम लोग अभी और पिच्चर गैलरी से बहार निकले हैं और वहां पर इतनी सुंदर-सुंदर पिच्चर थी और अभी आप लोग ने देखे हुआ तो बहुत ज्यादा सही लगी है ना भाई बहुत अच्छी लगी वहां पिच्चर इब देखे बपने बाक्साइड रहां पर वाई भाई लुझ मैं बखर भाई ने जा वाई लुझ मैं मैं है यहां पीचर एड़िए रपने बखसाईड यहां मैं और बहुत सुन्दर भी हुए यहां का आप लोग खोद ही देखिए यहां बहुत ही जादा सुन्दर भी हुए यह वो जगे है जहां पे गांधी जी रहते थे और यहां पर हम लोग बहुत ही जादा साई टाइम पर पहुंचे वे यहां पर हम लोग को चर्खा चलाना सिखा और बहुत जादा इंट्रेस्टिंग लगा लेकिन सबसे जादा इंट्रेस्टिंग यह अंकल काम लगा मतलब वो कॉटन से थ्रेड बना रहे थेयार उनकी स्किल्स तो देखो में तो बहुत मजा गए यह देखके और आई विश मैं भी कर भाती है और यह है कांधी जी का रू ए स्टोरूर यह बैट्वा यह चूछ रहे वहा पे स्टोरूम है और स्टोरूम उस वा रू मुस ख़ला नहीं था पर किचन में पर लोग जो भी यूटेंसिल इस और चीजिह हो कर थे गारख यहाई तो प्लीट है और चीज ऑन बहु tão इन्टरेस्ट्टरूर उ शीचिह औ और ये लिस्ट है गांदी जी के मोहन टुमात्मा के सफर की गाइस मुझे यहां बहुत अच्छा गिफ दिया है चिर्यों ने मेरी वाइट टीशट पर बहुत जादा अच्छा गिफ दिया है लोगने मुझे और ये बुक शॉप है यहां पर गांदी जी के रिलेटेड जो भी बुक सारी मिल जाएंगी यहां पर आपको और ये है खादी शॉप यहां पर खादी के कपड़े मिलते हैं और यहां पर आप इन कपड़ों को पैसोज भी कर सकते हो